ही चिल काहीं कि हाथ थर्मोमेट्र के बाद में अपन फॉर्स स्टारटिंंग कीए ही ठार्ण किया चीज्ट करी ठार्मल एकस्पैंशन आशिड़ा देखो थर्मल करा थर्म एकस्पैंशन में आपंने सार्थक नहीं है तो फिर राधा बताएगी राधा लीनियल वॉल्यूमेट्रिक एंड एरियल अच्छा इनमें कोफिशेंट्स जो होते हैं उनकी वैल्यूस किस लेटर से रिप्रेजेंट करते हैं आधा बींतागत है एलफा बीटा गामा में रिलेशनला एइसओ ट्रोपिक के लिए उनके उसे कोफेशेन डिरेक्शन उनको आठ करेंगे तो वेरी गुड सबाज तो इसके प्रोब्लम्स आपने रिवाइस के बटा जो भी कल कराय था किया से कल क्या क्या पड़ाई गरी कि सब्सक्राइब कर दो अन्हें जो पड़ाया था वह रिवाइस किया तोटल अप्रॉक्स किते गंट्री इसका मैंने अटॉमिक रीजन बता दिया था यह वह बता था कि यह बता था कि बैसिकली सारे पार्ट्स एक्स्चेंज हो सकते हो जाएंगे कोई भी कम नहीं होगा कि वह सब्सक्राइब यह बढ़ेगा तो यह चीज कराए थी अब इसके अपन आप्लिकेशन देखें तो यह आप्लिकेशन अपने को समझने आपने पर अपने पर आप्लिकेशन पढ़ेंगे तो हैडिंग आ लिए आज तारिक तेरा अधिव ठीक है अब लागेशन ओओ अह प्लिकेशन अप्लिकेशन अप्लिकेशन अप्लिकेसिंट खर्मलік इक्स्पंशन इस स्थाह रिकेशन पैसप्लिकेशन अफ्रमल एकिस्पंशन om अस्षेम्टाव सेशी स traffic बस है सिंपल पेंडूल बहुत ही सिंपल आप्लिकेशन है बस थोड़ा सा लॉजिक लगाना पड़ेगा ज्यान से मेरी पास समझेगा कि सिंपल पेंडूलम एज़ा कुछ है एक यह सब्सक्राइब यह एल लेंग का वायर है ठीक है वना होगा यह मास है तो इसका जो टाइम पीरिएड होता है टाइम पीरिएड कैसे दिया जाता है किसी को फॉर्म रहा या देगा टाइम पीरिएड हाँ पूरव बताओ टूपाई अंडरूट लबाई जी पेटा अब ध्यान से इस चीज़ को ध्यान से समझना जो मैं बोलने की पता रहा हूं लेंट L लेंट L इस नेड़ अपाउं से बनी हुँ तो अगर मेटल से बनी हुई है तो पता है क्या चीज़ पता है कि अगर टैंप्रेटर ही टावान है ध्यान से सुनो ता आपने टेंथा लिए ट लेटर है पहले से मैंने time के लिए बोल दिया temperature को theta 1 बोल रहा हूं theta 1 पे उसकी length let's say l1 है ठीक है या l है ठीक है जो भी variables लेना चाहते हो let's say length l है तो time period जो है time period हो गया 2 pi root under l by g अब मेरी बास समझना अगर मैंने temperature theta 1 से theta 2 बढ़ा दिया तो length क्या होगा length same रहेगा कि बढ़ेगा देखो पहले temperature theta 1 गा मैंने temperature theta 2 कर दिया तो length क्या होगा बढ़ेगा और बढ़ेगा तो यह l dash होगा l dash होगा तो time period t dash होगा time period t dash is 2 pi root under l dash by g g तो constant है ना उसे हर दिमाता का प्यार है 2 pi constant है तो अगर अगर temperature बढ़ रहा है तो एक simple pendulum के time period में change आ रहा है क्या यह मेरी बाद सबको clear है एकदम crystal clear क्या अगर temperature बढ़ा अगर temperature इंक्रीज किया तो length इंक्रीज किया तो time period बढ़ा time period बढ़ा time period बढ़ा time period बढ़ा चाप लोग simple simple चिन्दी चिन्दी applications है यह जल्ली खतम कर देंगे चापकर जितने सवाल कराना मोर्दन सफिशेंट है वह ही सब आपको अपने गुलेट में मिलेंगे कि कोशन मैंग भी इसका रड़ी है कि कोशन मैंग भी रड़ी है कि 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 अगर चाप लिए कि अगर कि अगर कि मैंट इसने सब्सक्राव्य गौन परकाश चल रहे ना पड़ते रहो। पिर नेक्समेश्ट वो जागानेक्ष्ट्रीक? और फिर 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 नेक्ष्ट्ट्रीक? फिर एक्समेश्ट्रीक, मैट्स। अब इसमें कुछ नहीं चीज करते हैं, जब देखो, सबने चाप लिया, मैं T-डाश by T के राश्यु निकालना चाहते हूँ, T-डाश by T, T-डाश is the new time period, this was initial, so this is, T-डाश is 2 pi root under L by G, L-डाश by G, 2 pi root under L by G, सबकुछ कट गया, सबकुछ कट गया, क्या बचा, root under L-डाश by L, बोलो, ये एक डाउन से चीज है, तो अब मैंने क्या किया, T-डाश by T को, ध्यान से सुनना, इसको अबने मस तरीके से जताया, देखो ध्यान से सुनना मेरी बार, बेटाई ये लेंट, ये लेंट, इन में कुछ रिलेशन है, क्या है, L-डाश, new length, new length L-डाश, is equals to original length L into 1 plus alpha delta theta, delta, वो रहे था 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 न, change in temperature, ये कित्नो को समझ में आ रहा है, ये कित्नो को समझ में आ रहा है, ये कित्नो को समझ में आ रहा है, रिलेशन, लिखाय था था न, नई length होगी, पुरानी length into 1 plus alpha delta theta, where delta theta is change in temperature, what is delta theta, delta theta is theta 2 minus theta 1, okay, वैसा सब clear है, सब clear है, तो इसको लिखा, 1 plus alpha delta theta upon, नीचे तो L है, आया कुछ कट रिया, क्या कटा, LL कट रिया न, वच्चा कितना, 1 plus alpha delta theta, क्या कटा, LL कट रिया, अरे कट रिया न, दू न, अब ये रेखो, इसको क्या मैं ऐसे लिखता हुआ, 1 plus alpha delta theta, power 1, power half, रूट अंडर है न, रूट अंडर को power half लिख सकता हुआ, अच्छा, अब, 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 क्या करें सार, देखो, ये तो समझ में आ गया, याद करो, मैंने ऐसा कुछ आपको बच्पन में पढ़ाया था, 1, 1 plus x, power n, where x is much, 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 much less than 1, this is approximately equal to, हाँ, इक क्या पढ़ा है था, 1 plus x, power n, और x बहुत, बहुत, बहुत चुटा है, अरे, 1 के बराबर नहीं रहे, ना, this is equal to 1 plus nx, क्या मेरी बात सबको समझ में, तो धान से सुनो, यार ये अलपा जो है ना, अलपा, याद करो, अगर अपनने कुछ प्रॉब्लम किये थे, तो ये अपना है था, 10 to the power minus 5 में, 10 to the power minus 5 में आय था, दो तीन प्रॉब्लम कराया थे, ना, यार आ रहा है क्या, कहीं तो कराया थे, यार, देखो, कराया थे रहा है, आलपा की वैल्यू निकल भाई थी रहे, तो धिस अलपा इस वेरी स्मॉल, थाना, धिस अलपा इस स्मॉल, and if the temperature difference is also small and 1 plus alpha, sorry, alpha delta theta is less than 1, ठीक है, मतब मानलो जी, ये 0.1 आ गया, या 1 नी आ गया, sorry, 0.001 आ गया, तो ये बहुत चोटी कॉंटिटी है, तो this can be approximated as 1 plus half alpha delta theta, ठीक है, ये क्या है, ये approximation, this is approximation, ठीक है, ये approximation है, इसका, 1 का, अच्छा, ये लेको, t dash by t is equal to 1 plus 1 by 2 alpha delta theta, अच्छा, ये कुछ भी नहीं है, तो 1 ली सकते है, आप देको, मैं कुछ करने जा रहा हूं, ये पताव, ये क्या है, t dash है, इसके जो denominator में उससे t से minus कर दो, और t को as it is रहने दो, यहाँ पे नीचे, देखो, कुछ भी नहीं है, तो denominator में ले सकता हूं, 1 plus alpha delta theta और ये जैसे denominator वाले को minus किया, यहाँ पे भी denominator को minus कर दिया, ये चीज कभी maths पे करिया है, आपने, very good, very good, तो यह maths के chapters में कराया जाता है, अगर कराया जाते है, तो आपको clarity आगई होगी, तो देखो, यह वन, यह वन, जरह यह, देखो, यह क्या होगा, t dash minus t, this is delta t, this is t, अब कुछ कभी गिया, 1, 1, 1, minus 1 कभी गिया, and I am getting half alpha delta, क्या मेरी बात चंकी, क्या, इसको अपन रट लेंगे, simple pendulum में, delta t by t is equals to half alpha delta theta, half alpha delta theta, बड़ा प्रूफ होगिया, final result याद रखे, कई पे कोई, step ना समझ में आया हो, red वाला, black वाला, कोई पार्ट, एकदम सरसर चीज़ थी, क्यों कुछ आपने रहा है, इसर राइट सेड में इसके सारे term है, यहाँ, simple term कैसे आगया, clear है, t dash minus t is delta t, और याँ, 1 minus 1 बचाचा सिपे, इंकल ताब, 1 को लिखो, ना लिखो, इखी बाते ना, so this is the point to be remembered, जाला, इसर याचावर आपन, simple simple problem करना राहो, आपने, इसर आपने, इसर आपने, इसर आपने, और delta t by t is equal to half alpha delta theta, where delta theta is theta 2 minus theta 1 is delta theta, यह है change in temperature, this is change in temperature, ठीक है, delta theta को अपन ऐसे भी लिख सकते हैं, आप alpha delta theta into t, जो भी time, मतब change आया है, length में, temperature के ओज़े से length में जो भी change आया, उसके ओज़े से time में जो भी change आया, that is delta t is equal to half alpha delta theta into capital t. आप देखो, भी बहुत राफी चीज़ पताने माझा हूँ, अब दोस्ते आप लोग भूड जाओंगे, पहेंकर चीज़ है, यह copy down तो करी लिया, यह भी पार्ट करी चीज़ है, पहले वाली चीज़ है, परस ठीक हो यहां से वांग किया, यह पैसे कि थेरी भी लिखा दूँगा, इसमा चीज़ बताता है, इसकी थेरी भी लिखा दूँगा, इसमास सीज़ बताता है, फिर नाशपुर में भी लॉक्डाउन लगा जाए दिसने, अब मेरी बात जहां से समझो कितनों ने यह पेंडूलम वाली क्लॉक्स देखी है पेंडूलम नीचे ऐसे पेंडूलम लटकता था ऐसे आज कल भी आप देखोगे तो ऐसे पेंडूलम वाली क्लॉक है जो ऐसे घड़ी रहेगी ठीक है और ऐसा बड़ा सब उसे रहता है पिर यह ऐसा यहां पर कि ऐसे कुछ हैंड रहते हैं तो अब यह जो है मेकैनिकल मॉडल पर चलते थी बट आज के जमाने में जो भी पेंडूलम ठीक है तो पेंडूलम क्लॉक आज के जो भी दी जाती है यह सारी फेक होती है क्यों क्योंकि सारी की जारी जो भी है शोपी के लिए लगा देते हैं चलती है जो पहले और आजकल दो ऐसे अब डिजिटल हो गया है जो वाल्ट भी होती है वो भी डिजिटल कर लिए लोगों ने और हाथों में तो सारी डिजिटल होई गई है तो अब यह जो क्लॉक है इसका प्रिंसिपल समझना यह क्या बोचुता है कि यह जो पेंडुलम है कि यह यहां से ऐसे जाएगा एपॉइंट इस बी दिस इस सी अगर अगर जो इसका बॉब इसका बॉब जो है वो ए तू पीजाएगा एसे जाएगा तो यहां पे यह जो अपना है ना यह वाला जो सेकेंड्जवाला seconds वाला, यह seconds वाला, एक seconds move कर जाएगा, बात समझो, अगर Bob A से C गया, तो यह जो clock है, clock, वो कितना move करेगा, एक second, अगर Bob C to A वापस आया, जो time कितना हो जाएगा, एक और second, आगे proceed कर जाएगा, the second hand, the second hand, moves by one second, the second hand moves by one second, for each, each movement from one extreme, from one extreme to the other extreme, एक extreme से दूसरे extreme जाने पर, वो क्या होता है, जो Bob रहता है, यह यहां से A से C गया, तो second hand, तो इसके वज़र से क्या होता है, जब एक complete चक्कर लगाता है, A से start होआ, वापस A पर आया, तो घड़ी कितने seconds आगे जो यह वाला clock है, यह clock है, यह वाला clock कितना second दिखाएगा, अगर A से, वापस घुंके A तक आई, कितना second दिखाएगा, दो second दिखाएगा, क्या दिखाएगा, दो second, for complete, for a complete round, the time shown would be two seconds, देखो, यह जो घड़ी होती है, actual घड़ी, उसका जो time है, time, वो depend करता है, आपका बॉब कैसे move कर रहा है, अगर बॉब एक complete चक्कर लगाएगा, देन ही, आपका second hand, two seconds clock में आगे move करेगा, ठीक है, यह concept सब को समझ में आगा, the motion of bob depicts the time on the clock, ठीक है, एक complete revolution में, एक complete oscillation में, दो second, ठीक है, यह जो तिन points है, वो छाप लो, किछ हम आई, चलू रगया, इन ही points को, मैं बढ़िया से point बनाते लगा, झाल को, मैं आईएगा, आईब में, जैंगे रगादी आईफिक हम आईण को, मैं आईफ आप बूत वाली पिक्चर में ऐसे ये दिखाते हैं रात के बारा बजते ही खेडकें से जोड़ोड़ों से हवाने लगता है अगर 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 दिक्ने कर लिया लड़ा करते हैं झालो बेको आप यूट्यूब यूट्यूब करके देखता है जो मोशन है वो डिसाइड करता है आपका जो में क्लॉक में में क्लॉक में कितना सेकंड आगे मुव करेगा यूट्यूब यूट्यूब करेगा उतना ही आपका जो क्लॉक है वो मुव करेगा तो बहुत पॉइंट यह चीज याद रखने वाला है बॉब का मोशन क्लॉक में क्लॉक में टाइम शो करेगा तीक है अब मैं दो तिन पॉइंट बताने की ट्राइब कर रहा है केश-वन, केश-वन जैसे केश-वन क्या है थीटा टू इस ग्रेटर देन थीटा वन पहले इनीशाली थीटा वन पे था फिर फाइनली थीटा टू टम्परेचर पे चला गया तहां से सुनना थीटा 1 थे थीटा 2 गया, टेमप्रेचर बढ़ा, टेमप्रेचर अगर बढ़ा, तो T2 क्या होगा, T2 वुड़ बी मोर देन T1, मतलब जो यहां पे थीटा 2 पे मैंने T' लिया था न, थीटा 2 पे क्या लिया था, तो इसको अगर मैं T2 बोल रहा हूं, या चलो अगर आपको T' ही सही लगता, तो T' ले लेते हैं, एफ, थीटा 2 पे T' टाइम है, तो यह वाद सबको समझ में आ रही क्या, T' वुड़ भी ग्रेटर देन T, आचा, अरे, किसी बच्चे क्या वाज आई, माइक बंद्रफ होए, अब मेरी बात ध्यान से समझो, ध्यान से समझ दा, पहले, पहले, टेम्परेचर, लेट सेथ, थीटा 1 इस 30 डिग्री, 20 डिग्री पे टाइम शो हो रहा था, 2 सेकेंड, यह सिर्फ डेटा है, यह रियल डेटा नहीं है, शिर्फ समझाने के लिए आपको, वैसे बालू बहुत छोटी होती है, टाइम का जो चेंज होता है, बहुत छोटा बालू होता है, अगर माल लीजिए, 50 डिग्री सेंटीग्रेट हो गया, और टाइम हो गया, अब बैसे 2 से बढ़ा होगा, 2 से बढ़ा होगा, लेट से 2.5 सेकेंड है, यहां से मेरी बास समझना, पहले बाल को एक एक्स्रीम, टीटा 1 टेंपरेचर पे, टीटा 1 टेंपरेचर पे, A से C और C से A, आने में समय लग रहा था, 2 सेकेंड, यह सिब डेटा समझाने के लिए इतना बड़ा डेटा नहीं होता, अब क्या होगा, A से C, A से C और C से A, आने में अब समय लग रहा है, 2.5 सेकेंड, बात को गहुर से समझो, पहले, टीटा 1 टेंपरेचर पे, 20 डिगरी पे लग रहा था, 2 सेकेंड, अब लग रहा है, 50 डिगरी पे, 2.5, तो A से C, C से A, reality में लग रहा है, 2 सेकेंड, यह स्टॉप वोच है आपकी स्टॉप वोच और C से A आने में 2.5 सेकेंड लग रहा है, तो यहाँ पे यह अपना जो clock है, clock है, वो कितना समय दिखाएगा, यह दो second दिखाएगा, अच्छा, यह जो pendulum के moment से, जो real clock लगा हुआ है, वो कितना लगाएगा, A से C गए, C से A गए, तो यह तो अभी भी 2 second दिखाएगा न, बात समझो, जो आपकी यह जो घड़ी होगी, जो pendulum से attach है, वो Bob A से C गया, C से A गया, तो वो कितना time show करेगा, वो तो जब आपका pendulum यहाँ से यहाँ जाएगा, उसका एकदम routine fix है, अगर मेरे को तो चकर लगाओगे, तभी मैं दो second आगे move करूंगा, बट reality में हो क्या रहा है, reality में हो रहा है, कि आपका जो stop watch है, stop watch की भी से रहे हो, A से C, C से A आने में, बट जो clock होगी आपकी, यह वाली जो clock है, वो सिफ दो second move करेगी, A से C और C से A गये तो, क्योंकि उसका motion कावन कौन करता है, pendulum, और यह क्या है, यह real time है, यह real time, जो आपने stop watch से लगा रखा है, फोन पे, यह जो अपनी क्या है, जो wall clock है, pendulum clock ह है, वो A से C, C से 2 second लगाएगी, A से C, C से वापस 2 second रिखाएगी, बट रियालिटी में, यह real time है, यह clock का time है, तो जब temperature बढ़ता है, तब आपकी clock क्या हो जाती है, आपकी clock slow हो जाती है, अरे भाई साब, बस इतना होता आना था, कि अगर temperature बढ़ता है, simple pendulum में, जो pendulum वाली clock होती है, अगर उनका temperature बढ़ता है, तो clock slow हो जाती है, slow क्यों ही, real दुनिया में समय 2.5 है, और आपकी clock कितनी दिखा रही, 2 second क्यों दिखा रही, क्योंकि इसका motion करता है, oscillation, the clock becomes slow, clock slow हो गया, clock slow हो गया, चलो, जितना लिखा हो है, उसको राफ में उतार लो, वापे समझाता है, यह खतरनाख चीज है, आगर temperature बढ़ता है, तो मेरी clock slow हो जाती है, slow क्यों हो जाती है, क्योंकि उसको चक्कर लगाने में, ज्यादा समय लगी था, बट वो जो दिखाई की समय, वो तो 2 second ही दिखाई, तो हमारी clock slow हो गई, कैई वच्चे एक्टा मोड़क्रे, यह वाण, क्या क्या, झाल है, मोड़क्रें में ज्यादा, बटे दीघों का क्या धर है? पेटा यह इतना explanation कुछ नहीं याद करनी है जो मैं आपको यह तो पूरा explanation था कि ऐसा होता है ऐसा होता है बस इतना याद रखो temperature बढ़ता है क्लॉक श्लो जाती बस कि यह objective आता है इसकेंड पेंडूलम जो होता है सेकेंड पेंडूलम क्या बताता है वो टाइम बताता इसके अंदर एक complete पे जो सेकेंड है सेकेंड वो दो सेकेंड बढ़ जाता है कि छाप लेक्ट क्या कि छाप लिया अगर यह टी टू जो है यह 2.5 सेकेंड है टी डाश है और जो इनीशल वाला है यह तू सेकेंड प्रद साक्ट भीशन यजिए इनीशल टाइम जो है वह अलग चीज अव यह टू पॉयिड यह यह टू सेकेंड है यह यह एस19 निचर शीरिशन का टाइम पेंडुलम क्लॉक दो सेकेंड्स फॉर्वर्ड प्रोसीड करेगा ठीक है? ठीक है? यही टाइम क्लॉक क्लॉक शो करेगा दो सेकेंड्स ठीक है? बट यह 2.5 एट टेंपरेचर ठीटा टूपे यह आक्चुल टाइम लग रहा है बॉब को ओसलेट करने में ओसलेट करने में करने में ठीक है? 2.5 सेकेंड्स इस यह एक्चुल टाइम जो आपके बॉब को लग रहा है उसलेट करने में बट अगर उसलेशन किया तो आपका जो पेंडूलर क्लॉक है वो सामय तो सिफ 2 सेकेंड्स दिखाएगा रियल यह जो स्टॉप वॉच है स्टॉप वॉच के बिहाफ पे आपके बॉब को एक पूरत चक्कर लगाने में 2.5 सेकेंड्स लग रहा है बट आपकी क्लॉक क्या करती वो क्लॉक जो टाइम शो करती वो बॉब के बॉमेंट पे शो करती ठीक है उसलेशन के कारण है मेरा पेंडूलम क्लॉक दो सेकेंड फॉरवड प्रोसीड करेगा यह टाइम क्लॉक शो करेगा बट यह जो स्टॉप वॉच है वो 2.5 शो करेगा रियल दुनिया में 2.5 सेकेंड चल गए बट वो क्लॉक कितना दिखा रही तो मेरा क्लॉक क्या हुआ कलॉक इस डबॉट वबेर करेगा क्लॉक क्लॉक ही जोट गए इसी है कलॉकई तो मेरा हुआ सी गए ती को अच्छो अच्छो गए तोड़ थोड़र तोड़ तोड़ नाय होगा बस इतना याद रख लो कि अगर temperature बढ़ा तो clock slow हो जाती temperature बढ़ा तो clock slow हो जाती क्योंकि जो motion है उसमें तो समय ज़्यादा लग रहा और आपकी pendulum clock motion के भी हाफ पे शोख करती अचलो I tried my best problem करते हैं problem तो आसानी है बस ये concept है इसमें थोड़ा time लगता है बच्चों को slow कैसे हो गया fast कैसे हो गया case 2 देखते है हो गया ठीक है screenshot ले लो अगर temperature बढ़ा तो ग्लॉक को ज़्यादा समय लगता रोटेशन करने में बढ़ ऑस्सिलेशन करने में बढ़ ऑस्सिलेशन कंप्रीट होने पर वह आपना समय दो सेकें नहीं दिखाए था रियल समय वास्तविक दुनिया में दो पांच हो गया बढ़ दिखा रहा है जिस दो से ख़िक है ओके केस कि टू अब इसमें बताओ अगर रिटानर्टो टेंपरेचर जो है टेम्परेचर फिटानर्टव टेंपरेचर रिटानर से क्रप्रेचर वान अगर से किलिगन वाला जो दुसरे टाइम में अगर कम समय लग रहा है मान लीजे फॉर एक्जाम्पल जो अपना stopwatch है stopwatch stopwatch जो है 2.5 seconds दिखा रहा 2.5 seconds में अगर अपना pendulum clock है pendulum clock यह pendulum clock क्या करेगा यह oscillation के लिए 1.5 seconds लगा रहा तो इतने time में complete oscillation करेगा अगर complete oscillation करेगा तो इसका time कितना होगा यह time यह time complete यह time तू सेकेंड शो करेगा तू सेकेंड शो करेगा तू सेकेंड शो करेगा तेखो complete oscillation करने का time दो 1.5 seconds है जब temperature आपने कम कर दिया तो इसको कम समय लग रहा oscillate करने में तो pendulum clock पूरत एक oscillation कर लिया तो यह अपना यह pendulum clock कितना time तो करेगा दो सेकेंड रियल में रियल टाइम जो है वह 1.5 seconds हुआ है बट आपका clock जो है जो पेंडुलम है पेंडुलम वह ज्यादा कि पास्ट मूव करने लग गया अगर देखो कम समय में मूव कर गया कम समय में मूव कर गया फिर भी दो दिखाएगा तो दो ही सेकेंड तो clock क्या होगी clock is fast अट लो टेंपरेचर बंस इतना इसे आरता है अगा टेंपरेचर होग जाती लो टेंपरेचर होग पास्ट हो जाती कौन सी पेंडुलम क्लॉंग चाप लोग यह कोशन कराते हैं वह लोग कोशन करो खुश रहो इस ता वैसे खतरनाख नहीं है कि जिस बच्चे को चमग गया काम टेंपरेचर हुआ तो टीटू कम हो गया टीटू कम हो गया यानि 1.5 सेकेंड में वह पूरा एक चक्कर लगा लेगा और एक पूरा चक्कर लगाई तो अपने टाइम कितना शो करेगा कि अदो सेकेंड को दो सेकेंड बता रही जेड़ सेकेंड को दो सेकेंड बता रही तो मतब फास्ट हो गई ना वह अरे आया समझ में गौरी अधर्व आर्या बेसिक रूल याद करना टेम्प्रेचर बढ़ा तो क्लॉक श्लो हुई टेम्प्रेचर काम तो क्लॉक फास हुई बस और कुछ भी दिमाग मत लगाओ चल कोशन करते हैं कोशन तो आराम से कर लेंगे अपर कोशन बहुत आसा है यह फास्ट हो जाती है लोवर टेम्प्रेचर पे फास्ट हो जाती है कोशन है एकदम सिंपल यह लिखा रहेगा उसमें पेंडूलम क्लॉक अब पेंडूलम क्लॉक पूलम क्लॉक उसक्वां यह प्राव काशन पेंडूलम से पाव यह दूलम से लगेंगे अदेधीय आ χांग ल७ा लेंग क्ली फिफ्टीन सेकेंड पर डे इफ कूल्ड तू इफ कूल्ड तू जीरो डिग्री सेंटिग्रेड फाइंड आल्फा आफ दी रॉड आल्फा आफ दी रॉड बताया गया है अग्पोचागे आपसे अल्फा निकालना है क्या क्या दिया है क्या क्या दिया है ग kulli क्यों डिया ती वॉड टी इस हाफ अल्फा डेल्टा थी दा ठीट त ठीगη अचा कितने दिन का समय है एक दिन का पूरा इस इस वन डे वन डे में कितने सेकेंड हो गए कितने सेकेंड हो गए वन डे में पहलो तो चौवीस घंडे गए चौवीस घंडे में साट मिनिट और उसमें साट सेकेंड कितो ये चीज़ समझ में आई ये चीज़ सबको समझ में आ रही आचा वो कितना समय गें कर रहा 15 सेकेंड गें कर रहा ठीक है और इसको मैंने कर दिया हाफ अल्फा डेल्टा थीटा इंटू टी की ठीक है तो 15 सेकेंड गेंड कर रहा हाफ अल्फा डेल्टा थीटा कितना होगा इसेंच इन टेंपरेशर कितना आ रहा को देखो चेंज इन टेंपरेशर कितना रहा 20 डिग्री का ठीक, ओके, अब ये 20 दिगरी पर आया, अपना ये गेन कर रहा, ठीक है, अब ये फास बन जाएगा, ठीक है, ये फास बन जाएगा, और ये समय अपने को पता है, 2, 4, आप देखो, अलफा की वैल्व किति वही, अलफा की वैल्व ये कअगा, 10, so this is 15 फॉन, 10 इंतु, 24, इंतु, 3, 6, 0, 0, अलफा की वैल्व निकालने का ट्राइगा, अलफा की वैल्व निकालने का ट्राइगा, कि कैल्पिलेट कराओ कैल्पिलेटर से निकालो गारगी एकदम सही है थोड़ा सा होट शुप गई वेरी गूड मुरुदल का सही आंसर आया कि अल्फा निकाल ने भूलेगा डेल्टा टी बोल देगा वेरी गुडथ अन्गाउव्य। कि बागी जन्ता क्या कर रही है कि देखो यह आंसर आ रहा है मेजोरेटी जन्ता का आ गया बेटा कैल्कुलेटर यूज करो आपसे इत्ती बड़ी कैल्कुलेशन नहीं है माले कैल्कुलेटर यूज करो या था जरह फाइंड आउट करने की कोशिश करो चैल्कुलेटर लेके डिवाइड मारो बेटा पंदरा डिवाइड बाई कि या रहा गया 1.4331.1.73 या रहा गये चैल्कुलेटर से यूज करना है तो आपको क्या देगा वह पावर में अच्रेवा देगा कि यह पावर बताओ कि तारा रहां 1.73 into 10 to the power minus 5 1.73 तो अलफा पुश्टा आप्से तो यह अलफा बता है तो बेसिकली 10 to the power minus 5 है minus 7 दे सकता ठीक है तो देखो टाइमिंग आपने कलॉक क्या हो गई हर दिल वह 15 सगेंद आगे बढ़ जा रहे है तो चार दिन में एक मिनिट आगी में जाए इतना कि देखो प्रॉब्लम ऐसा आएगा प्रॉब्लम यह आएगा आए वोग सबको इतना क्लियर आलफा की वैल निकालने रहती ओके एक दूसरा प्रॉब्लम करके देखो इसमें आए ओप सबको आगया है कोशन है और पेंडूलम क्लॉप कंसिस्ट और कंसिस्ट और एन आइरन रॉड कनेक्टेड तो अपॉब्लम ठीक है और इट शोस शोस करेक्ट टाइम इसमें प्रॉड तेख्टेड अप्रॉड एट बीज दिखाता है इसमें इसमें प्रॉड पें आउस्ट आव फास्ट और शोड जोड वेल एट गो in कितना 30 days कितना slow या fast वो 30 days में हो जाएगा 30 days में at at 50 degree centigrade and alpha for iron दिखो ये hypothetical data दे रहाँ alpha for iron let's say मैं इस दिया 2 into 10 to the power minus 6 ठीक है तो अब आप निकालिए कि 30 दिन में वो slow होगी कि fast ये बताना है पहले तो दो तो ये ही रहता fast होगी या slow होगी और कितना seconds होगा ये बताना temperature बढ़ा temperature बढ़ा temperature increases अब देल्टा टी निकालो जाड़ा टैल्टा ये यूज करना और कुछ भी नहीं करना बेटा आपको एक तो slow और slow और fast पूशता और डेल्टा ठीटा पूशता और कुछ इसमें है ने बस चोटा सा अप्रिकेशन है अब स्टार्ट दिन में कितना समय होता वो निकालना है टी की वैल्यूटा टी इस इकोल्स सभी बच्चों काना चाहिए क्याल्कुलेटर यूज करने आता तो आप कर सकते यह वेरी गुड़ जंता कमॉन आशल आ सकते आप तवरिव पूरव राधा प्रियांशू साची सोरव वेरी गुड वेरी गुड वेरी गुड वेरी गुड और कोई बच्चा और कोई बच्चा सौरव सोनी किदर है कभी राधा क्या कभी राधा गलत देगा थे कार्तिके कार्तिके का गलत थे दाइम उन्ना इतना गार्गे इतना काम नहीं है बटा कि यार मैं क्या ही बता हुआ है कैल्कुलेशन करनी है आलफा की वैली दे रखिए तो एंटू टेन टू पावर माइनस सिक्स कितना चेंज इन टेम्टेटर कितना हुआ तीज डिग्री का है कैपिटल टी कितना है कैपिटल टी है तीज दिन एक दिन में होते 24 घंटे एक घंटे में होते तीज साथ मिनिट और एक मिनिट में होते साट सेक्ट मुल्टिप्लाइ कर लो अंसर आ जाएगा इसको मुल्टिप्लाइ कर लो टेन के पावर सिक्स है यह यह तू टू तो गया 3 2 3 9 24 36 10 to the power minus 6 एक दो तीन साथ ओ भाई साल इतना कदर ना कारा के तूंटो गुगा इतना तब है एक क्या गडिविलेशन करो यार अब क्याइव लेटर चला है यह सही आंसर तो 77.2 पॉइंट कि मिजॉरिटी बच्चों का रहे है इस विज़े सही आंसर है कुछ बच्चे हैं कुछ अलगी कर रहे हैं आप प्रेम देखो बेटा इसा कैसे आया क्या आया है वाक्ति लोगों को गवरी इस पुर्णी का क्या पता क्या रहे है कबीर का भी जलता है अलपा का टू भूल गया था क्या करने है और तो क्या करना है थीक है 77.76 सेकेंड यह होता है मतब एक महिने में आपका कि एक मिनिट देड़ मिनिट के राउंड क्लॉक चेंज आला है वो तो नेगलेजिबल है इतना एक साल में जाके कोई थोड़ा लंबा इंपैक्ट कुल समय हुआ हुआ है 77.7 आना चाहिए क्याल्कुलेटर से क्याल्कुलेट करके देखो यह क्याल्कुलेटर वाले प्रॉब्लम है गौरी क्याल्कुलेटर यूज करना तो डाइरेक्ट कोशन आ सकता कि तेंप्रेचर बताए यह आपसे पूछ सकता डेल्टा ती वाई ती यह ती की डेल्टा ठीता की वैल्यू बताओ यह यह वाला भी कभी गया रहा है एक्जाम में ना टाइप में या नीट में ऐसा ही पूछ सकता तीक है नीट में बहुत रखता कि इनमें कौन सा करेक्ट रिलेशन है यह सही रिलेशन है यह रिलेशन भी याद रखता है आपको तो सिंपल पेंडुलम कदम यह प्रॉब्लम आते स्लो होगा डाउन होगा यह आप से पूछा जाता जब टेम्प्रेचर बढ़ा दिया स्लो डाउन वाला नॉलेज होना चाहिए और दूसरा यह पार्णा पता रहन है तो अभी एक सेकंड पार्ट है देश कॉल्ड है थर्मल स्ट्रेस क्या हुते हैं स्ट्रेस फड़ाई का स्ट्रेस हो रहा ठीक है है तो वैसे ही एक क्ट्रेस पॉंटिटी है इसको अपने को पढ़ना यह डिफाइंड है कैसे वह देख लेता है एक अलग से चाप्टर है properties of matter उसमें बहुत ज़्यादा in depth पढ़ाया जाता है stress यह बहुत सारी questions करते हैं अपन तो stress वे अलग type के उच्छे सब अपन पढ़ेंगे जब यह जो है in depth किसमें पढ़ेंगे POM करके chapter है properties of matter उसमें करेंगे तो by definition stress is defined as stress is defined as force upon area physical quantity है इसको अब लेटर इसमें study करेंगे तो this is f by a this is Newton per meter square this is Newton per meter square आप से बुझे what is the dimension of stress stress ka dimension पुझे है stress ka dimension define this is definition this is the definition stress is equals to force कितना है स्ट्रेस कि एंग कि आगे सबीगा कि अब फोर्स होता है एरिया हो गया एल स्क्वेर अब इसमें बच्चे की जान ले लो कि यह कि अधिक है वेरी गुड सभी का साहिया है तो स्ट्रेस है वैसे एक और कॉंटिटी है स्ट्रें एक चाप्टर है पढ़ाऊंगा स्ट्रेंड इस चेंज इन लेंथ पॉण ओरिजिनल लेंग चेंज इन लेंथ अपॉन ओरिजिनल लेंथ इस डेल्टा एल बाइल नॉड बात समझ में आ लिए है इसका डैमेंशन क्या होगा strain का dimension very good dimension m l t m 0 l 0 t 0 sir क्योंकि यह लेंद बाई लेंद इस तो एक रिलेशन है यह रिलेशन याद करना है why is stress by strain जो stress by strain का ratio है यह constant होता है एक given metal के लिए stress by strain का रिश्यो एक constant होता है इसको बोलते हैं young's modulus क्या होते हैं यंग्स modulus इस एक फॉंस्टेंट ठीक है यह is strain y is equal to stress by strain तो stress की value है f by a और strain की value है delta l by l0 यह अलग से इस पर बहुत सारे problem अपन properties of metal में करेंगे it is one of the application of heat and thermo ठीक है तो y is equal to f by a into l0 by delta copy कर लो इसको कि एक्दम सिंपल से चीज़ है कि अग्दम से चीज़ है कि अग्दम से मैं यह डिफ्रेंसेज जो है प्रेशर और स्ट्रेस का में जब चाप्टर शार्ट होगा बहुत माईनीव से डिफ्रेंसेज हैं जो में जब मेजर डिफ्रेंस हैं यह अपन जब अबन प्रॉपरडीज आप मैंटर करेंगे उससमें आपको बताएंगे प्रेशर का भी फॉर्मॉला से मोता है स्ट्रेस भी सेम ही होता है डाइमेंस्ट दोनों के सेम हैं बहुत साथ यह में वह इसक्रस करना है वह पर चाप्टर में करें प्रॉब्मॉला सबस्ट भी आपको बता है वह पर चेपए आपको बताएंगे प्रॉब्मॉला सेमे हैं अब हीट के वज़े से स्ट्रेस आ जाए इसी बॉडी में हीट के वज़े से स्ट्रेस आ जाए तो उसके प्रॉब्लम कैसे सौर करते हैं देखते हैं बहुत सवाल है इतना ज्यादा समय नहीं लगेगा हाड़ी दो कुशन कराएंगे फिर यह वाला पार्ट भी कम्ट्रीट हो जाएगा कि दो कुशन कराने हैं बहुत सिंपल से इन डेफ्ट इसको प्रॉपर्टीज ऑफ मैंटर चैप्टर में करेंगे इनके बीच के डिफ्रेंसेस क्या है कितने टाइप के होते हैं स्ट्रेस भी डिफ्रेंट डिफ्रेंट ट्राइप के हैं यह मॉडूलर्स जो हैं यह भी तीन यह फॉर्मले से आपको रट गए है वाइस डिफाइंड है यह डेफिनेशन से हैं ना वाइस ट्रेस्ट वाइस ट्रेंट अपने डाल दिया वैल्यू अच्छा आप मेरे को यह प्रॉब्लम देखके बखाओ यह प्रॉब्ल्ड शेया है और यहां पे एक राड है एक राड है ल 나서 उसका लंट है ठीक है एक रॉड है उसका लेंट एल नॉट है ठीक एक रॉड है लेंट उसका एल नॉट है और यह है टेंप्रेचर तीवन पे यह किते टेंप्रेचर पे है टेंप्रेचर तीवन पे यह एल नॉट रॉड है यह वाला वाल्स है यह फिक्स वाल्स है और यह बीच में अगर टेंप्रेचर बढ़ा अगर टेंप्रेचर टीटू बढ़ा तो आप मैसूस कर पारे क्या यह रॉड जो है यह लेंट इंक्रीज करना चाहेगा अपना यह रॉड जो है अपना इंक्रीज करना चाहेगा यह रॉड यह रॉट एक्स्पैंड नहीं कर सकता यह रॉड एक्स्पैंड नहीं तुं से तिया होता है बाखिय को इंक्नौर कर देते हैं बड़ को नोभी चीज पाकई चूट है तो अगर टेम्प्रेचर बढ़ा लेंथ इंक्रीस पिसिमेंट इंख्रेश dag ए Dal ग्रीस तो एच सुने सब्सक्रेशised इनट इंक्रीज और ज़ुट नग्रीज अगए अगर टेम्रेचर बढ़ा लेंट इंख्रीस इеф but due to fix points fix support but due to fix support length remains same and the rod will experience will experience stress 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 वो compressed हो गई है देखो बढ़ना चाहती है temperature पर वो क्या है stress हो गई है उसमें compression हो रहा है तो इस case में strain कितना हुआ तो strain कितना हुआ find strain fine strain at temperature T2 एकदम easy है strain क्या होता है strain defined है delta L by L से आचा delta L क्या होता है ओरिजिनल लेंड कितना है एल नॉट चेंज इन टेंपरेचर आया T2 माइनस T1 इन्टो अलफा हो गया गया कितना हुआ तो ओरिजिनल लेंड लेंड लो तो delta L की वैल्यू एल नॉट टी टू माइनस T1 वाई अलफा पॉन एल नॉट एल नॉट एल नॉट गया तो क्या बचा जो भी रॉड में स्ट्रेस होगा दाट इस टी टू माइनस T1 इन्टो अलफा यह स्वाज में आया गया कि स्ट्रेइन पूछा गया है कि स्ट्रेइन कितना होगा एट कॉपी कर लो कि स्ट्रेइन पुपी कर दो नॉट स्ट्रेइन im पूपी कर दो करदे़ स्ट्रेए9 हो गया सब ने चापा तो ऐसे आप से पूर सकता नौर्मल एगो कि बताइए कितना हो गया स्टेने स्टीटू माइनस चेंज इन तेंपरेचर इन्टो अल्फा तो ऐसे चुट-चुटे सवाल है आपको बस कॉंसेट यह कॉंसेट कहां सिखाए जाएगा जब प्रॉपरटीज उप मैंटर चलेगा तो चलेगा बहुत दिन चलेगा ठीक है तो उसमें ज्यादा क्लेरेटी आ जाएगी स्ट्रेस ट्रेंड प्रेशर वेशर सब पर चल जाए कि उगए एक को चलेव एक वोज है तो इस धुल रॉर ड्यूंत अ ग्रप क्म लाब बट्वीन तो एन्स ते खिए जब तो एन्स तो एन्स आए बटें तो एन्स एपर ओल झई्स तो इन्स एड टूजिक ए ऑटें तो ऑन्स ओल बटें तो rod is at its natural length is at its natural length at 20 degree centigrade find the strain develop find the strain develop in the rod if the temperature rises to 70 degree centigrade alpha for rod is 1.2 into 10 to the power minus 5 1.2 in the car । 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 हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ हुआ है हुआ हुआ है हुआ है विजार्टे वच्छों का सही है शाब वाज तार्तक सही करो देवची गरत हो गया कार्टिक बाकियों का सही है वह क्रिष्णा कार्गी झार्टे of क्लेश शmani कि आपका माइक बंद है तो देखो इसमें मैंने क्या किया इसमें आपको यह बताया कि जो स्ट्रेन होता है इसला तो टेंपरेचर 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 इन्तु अलफा किया एक अलफा किया तो सतर इन्तु आल्फा किया मेरा स्ट्रेंट ठीक है यहां तक क्लियर है यह वार क्लियर सफिशन्ट है कई बच्चों का अंसर माच्च किया हाँ वह साथ तक है सर उदर टेन डिस्टो पावर माइनस फॉर चाहिए फाइनल अंसर में अंसर में ओके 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 हां यह मिश्टेक किया मैंने ज़िक पता नियुक्त कहा से लिए करके यह सब यह माइनस था तो माइनस फाइव रहेगा तो माइनस फाइव फिर लास में पर आप बच्चों का यह आंसर था कई बच्चों का यही वाला आंसर था, यही करेक्ट आंसर है, 6 into 10 to the power minus 4 ही करेक्ट आंसर है, majority बच्चों का सभी का यही आंसर है, ठीक है, थोड़सा calculation error हो सकता है, बाकी तो यही आंसर आना चीए, तो यह सबको समझ में आए क्या strain पुझा सकता है आपसे, अचा, अब कई बार क्या होता है, कई बार वो चीज क्या बुलेगा, यह सब दे दिया आपको, बुलेगा वो, in the previous problem, in the previous problem, sorry, in the previous problem, same ditto, कुछ same ही रखा है, in the previous problem, if the rod has a modulus, of y is equals to 2 into 10 to the power 11, ठीक है, इतना है उसका modulus, then find, then find the stress, then find the stress on the rod, ठीक है, due to, due to change, in temperature, आपको बताना है उस पर कितना stress आया, देखो strain निकाल रखा है आपने, strain निकाल रखा है और उसका modulus की value दे दिया आपको, formula देखो, पीछे formula देखो, क्या formula था, y stress और strain में, एक simple formula है, y stress strain में, simple formula है, this is hypothetical data, ठीक है, एक निकाल रखा है, y is equal to stress by strain, इस प्रएचिया था बार है, इस एक रहता है, तो stress की ता, एक बार है? आज़ है, ओस्टाइस कितना हो, आपको बादार, आपको आपको प्रश्वागे, प्रश्वा में, आपको प्रश्वाण निकाटे, आपको की दीके चालते, सब कुछ मैं उस वाले चैप्टर में बता दूंगा इस चैप्टर में यह प्रॉब्लम्स आपिस रिपीट होंगे तो घबराएं नहीं सिर्फ एप्लिकेशन बताया है अभी तो इन्टू टू पावर लेवें से इन की वैल्यू निकालो किसना है सिक्सेंटू टेंटू पावर माइनस फॉर ट्वेल इन्टू टेंटू टू पावर सेवन इस इस ट्रेस्ट ठीक माइनस में कैसे होगा पावर कि अग्षे कि सबका चाहिए वेरी गुड जनता का सभी का चाहिए वेरी गुड तो यह एक रिलेशन याद रखना है यंग्स मॉडूलस से तब्स श्ट्रेसं कर गीर कि आपके पास में तो ऐसे की वाल्यो आगई आप वह क्या करता है एक सेगेंड पार्ट में यह बूश्ट आए कि अगर स्ट्रेस ऐसे रिआए stress is f by a, stress जो है, वो f by a है, then find, then find, value of force on the rod, on the rod, if its cross sectional area, if its cross sectional area, if its cross sectional area is equal to one, mm तो बहुत चुटा हो गया, one centimeter square, ठीक है, अगर उसका area, rod जो है, rod होगी कुछ, rod का cross sectional area इतना है, अब उस पे stress लग रहा है, क्योंकि walls की between है, stress की value, पुरानी value ले जिए, area दिया हुआ है, बताइए, find the value of force, force की value लिखती होगी, forces, stress, त इक है, इक है, । आया नहीं कितना है अधा स्ट्रेस 12 इंटू 10 तु पावर 7 आ गया बागी बै आर एरिया नहीं कर पारे रिशी का गलत है स्वारप का गलत है पिटा एरिया कितना है वन सेंटिमीटर स्क्वेर यह स्ट्रेस जो अपने निकाला था वो कितना निकाला था बेसिकली यह देखो न्यूटर्न मीटर स्क्वेर होता है तो इसको मीटर में कर लिजे 12 इंटू 10 तु पावर 7 अब इसको मीटर में कर लिजे तो कितना बनेगा वन मीटर एक सेंटिमीटर देखाना वह वन बाइड हंड्रेड मीटर हुटता है अब उसे लवा कि दिखाऊ आज आज अब आज चमक रहे गया तब कोई पॉइंट समझ में आया कि अब आज अपने कुछ भी बहुत ज़्यादा चीज़ें नहीं करें एक पेंदूलम को डिसकस किया सिंपल पेंदूलम को सिंपल पेंदूलम में अगर टेंपरेचर पढ़ाओगे तो ग्लॉक स्लू हो जाएगी टेंपरेचर गठाओगे फास्ट हो जाएगी फॉर्मुला देखा और फिर एक नई चीज़ देखी स्ट्रेस और स्टेन पिरेख नई चीज़ देखी स्ट्रेस और स्टेन में क्या था फॉर्मुला टार एफ पाइए इस स्ट्रेस अदेल्टा वाई एल और फिर एक वैल्य आई वाई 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 इकोस टू स्ट्रेश बाई स्ट्रेंग देखो विची जा रहे है यह क्या है यह डिफाइंड है अलग से पर उसमें पर इन डेप्ट और पढ़ेंगे ठीक ओके यहां तर क्लियर है कोई पार्ट नहीं समझ में हूँ यह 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 सब कुछ कराऊंगा मैं और उसमें बहुत सारे प्रॉब्रम्स करने मिलें ठीक है प्रेशर स्ट्रेस में क्या डिफरेंस होता है यह सब भी अपर जब प्रॉपर उपर से पतानी पड़ेंगी ताकि वह चाप्टर के लिए अपन कर सके तो दो आप्लिकेशन अकने होगय है दो अप्लिकेशन कम्लीट है वेल डू दू मोर अप्लिकेशन और खुद के हैं और और थो फॉपली दो एक लेक्शर में कल के परसुक्ळ लेक्शर में अपर तो नहीं होगा अ टूजडे में सब्सक्राइब कर देंगा मंडे टूजडे में इस चाप्टर कम्प्रीट हो जाएगा ठीक है तो आप मीडिंग लीप करके 1045 पर वी एसम शरकाल एक्से जोइंग करें 1045 पर पर कि अगर्ण कि सर्व कि सर्क कोडिंग क्लासेश कब चलू करते हैं पर एक दूबीक में प्लैन है उनका जैसे भी फाइनल हो जाता है पूर्स चैनली पाइफन का यह से दिसकेशन हुए है तुम्हें सीखने है क्या यह सर्व कौन पूरव ने अरिया यह सर्व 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 जब्टाइड गई न है ते विटा मैं बता था अविज छाए न वोस्सली दो वी तक समय दो बीक में स्टाट उगें कि वोके झाल झाल